नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Review Of Reviews. आज हम आपको बताएंगे moto g73 5g phone के बारे में। इस फ़ोन के बारे में अगर आप खोजबीन कर रहे हैं, जानना चाहते हैं, सब कुछ जानना चाहते हैं, तो आप बिल्कुल सही जगह आए हैं। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि आने वाले जो फ़ोन हैं उनके बारे में हम बताते रहते हैं आपको। तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक तब करना जब ये वीडियो आपको अच्छा लगे। फिलहाल सब्सक्राइब कर लीजिए। बढ़ते हैं वीडियो में आगे। ये फ़ोन अभी अभी यानी कुछ दिन पहले launch हुआ है और हर तरफ इसकी तारीफ़ें हो रही हैं, लेकिन मैं आज आपको इस फ़ोन के बारे में सब कुछ बताऊंगा। सही चीज़ें क्या हैं इस फ़ोन की, गलत चीज़ें क्या हैं इस फ़ोन की, वो सारी चीज़ें आपको जानने के लिए ये पूरा वीडियो देखना पड़ेगा। तो वीडियो लास्ट तक देखेंगे तभी आप इस पूरे वीडियो का, इस पूरे फ़ोन का कंक्लूजन आप समझ पाएंगे। तो वीडियो में बने रहिए, क्या-क्या फीचर्स हैं ये सब जानते हैं। तो ये जो फ़ोन है ये दो कलर्स में आता है, एक वाइट कलर में आता है और दूसरा ब्लू कलर में आता है। और जब ये फ़ोन आप लेते हैं तो आपको इसके बॉक्स में ट्रांसपेरेंट केस मिलता है, फ़ोन मिलता है, यानी moto g73 5g phone है, डेटा केबल है, type C to C cable मिलेगा, सिम टूल मिलेगा और 30 वाट का फास्ट चार्जर मिलेगा। 5000 एम एच की बैटरी भी होती है इस फ़ोन में। 181 ग्राम इसका वेट है। बैक पैनल के बारे में बात करें तो नॉर्मल प्लास्टिक बैक से बढ़िया क्वालिटी का पैनल है। जो normal case normal back panel आते हैं बाकी फ़ोन्स में, सस्ते फ़ोन्स में, तो वैसा नहीं है। आपको इसमें फील होगा कि जैसे पीछे ग्लास टाइप का है। तो अच्छा सा डिज़ाइन है, अच्छा सा लुक है, अच्छा सा मटेरियल भी है। स्पीकर के बारे में बात करें तो डुअल स्पीकर दिया हुआ है विद डॉल्बी एटमॉस के साथ में। सिम ट्रे के बारे में बात करें तो हाइब्रिड सिम ट्रे है। आईपी रेटिंग की बात करें तो आईपी फिफ्टी टू रेटिंग दी गई है। सिक्योरिटी के मामले में तो फ़ोन डिस्प्ले वैसा नहीं है कि इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिलता, तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर नहीं है, साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है। कनेक्टिविटी के बारे में बात करें तो इसमें कनेक्टिविटी तो बढ़िया मिलती है, तेरह फाइव जी बैंड दिए गए हैं इसमें। फोर एक्स फोर मीमो का सपोर्ट है, कैरियर एग्रीगेशन है, एन एफ सी का सपोर्ट है, वाईफाई डुअल बैंड है और ब्लूटूथ 5.3 मिलता है। वहीं पर सबसे जो बड़ी चीज़ होती है किसी फ़ोन की वो है डिस्प्ले। डिस्प्ले आपको इसमें मिलता है 6.5 इंच का full H D plus I P S L C D display है। 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलता है, जो कि अडेप्टिव रिफ्रेश रेट है, वो अपने आप एडजस्ट हो जाता है जहाँ पे जिस जितने रिफ्रेश रेट की ज़रूरत होती है, तो जिससे बैटरी भी बचती है आपकी। दो सौ चालीस हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट है, एच डी आर टेन का भी सपोर्ट है, पांडा ग्लास की प्रोटेक्शन है। ये गोरिल्ला ग्लास 3 से आप कंपेयर कर सकते हैं, तो प्रोटेक्शन बहुत ज़्यादा कुछ खास नहीं, पर हाँ ठीक ठाक है। 1000 निट्स पीक की ब्राइटनेस है डिस्प्ले में, जो कि एवरेज से अच्छी बताऊंगा। हालांकि इस प्राइस में इससे ज़्यादा भी कुछ ब्रांड्स दे रहे हैं ब्राइटनेस, लेकिन हम जब ओवरऑल चीज़ें लेकर के चलते हैं तो ये एक बैलेंस फ़ोन साबित होता है। अभी और भी बातें जाननी है, जैसे कि प्रोसेसर। तो इंडिया में पहला ये ऐसा फ़ोन होगा जो डायमेंसिटी 930 प्रोसेसर के साथ में आता है। इससे ज़्यादा बड़े प्रोसेसर और अच्छे प्रोसेसर पहले डायमेंसिटी सीरीज़ में फ़ोन launch हुए हैं इंडिया में, लेकिन ये डायमेंसिटी 930।
यानी 930 का पहला ऐसा फ़ोन है जो ये प्रोसेसर आता है इस, इस फ़ोन के साथ में। अंतुतु स्कोर के बारे में बात करें तो चार लाख पच्चीस हज़ार के आसपास इसका स्कोर रहता है। रैम के बारे में बात करें तो L P D D R four X RAM है, आठ जी बी रैम है और रोम के बारे में बात करें तो यू एम सी पी एक सौ अट्ठाईस जी बी की रोम है। एक्सपेंड कर सकते हैं एक टेराबाइट तक। ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में बात करें तो स्टॉक एंड्रॉयड है और एंड्रॉयड 13 मिलता है आपको इसमें, तो क्लीन यूआई है, वो एक्सपीरियंस आपको मिलेगा मोटोरोला के बाकी फ़ोन्स के तरीके। अपडेट्स के बारे में बात करें तो एक एंड्रॉयड अपडेट ही इसमें आपको मिलेगा, यानी ये एंड्रॉयड 13 के साथ में आता है तो एंड्रॉयड 14 आपको इसमें मिल जाएगा, उसके बाद कोई एंड्रॉयड अपडेट आपको इसमें नहीं मिलेगा। हाँ, तीन साल के सिक्योरिटी अपडेट ज़रूर मिलेंगे। और कैमरा के बारे में बात करें, कंक्लूजन अभी बाकी है तो वीडियो पूरा देखते रहिए। यहाँ तक कि वीडियो अगर आपको पसंद आया हो, मेरा तरीका पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए प्लीज़। आगे बढ़ते हैं फ़ोन में, फ़ोन के बारे में। कैमरा के बारे में बात करें तो 50 मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस है और 16 मेगापिक्सल का सेल्फी लेंस है। बाकी कैमरा फीचर्स आप अपने डिस्प्ले पे देख रहे होगे। एक चीज़ जो कैमरा के मामले में बहुत अच्छी लगी मुझे वो कि इसमें 50 plus eight plus two plus two ऐसा करके कुछ नहीं बवाल दिया है। जितने भी लेंसेज इसमें दिए गए हैं वो सभी काम के हैं। आपका जो ये अल्ट्रा वाइड वाला 8 मेगापिक्सल का जो लेंस है, आप इसको पोर्ट्रेट भी यूज़ कर सकते हैं, आप इसको मैक्रो के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। तो ये अच्छी चीज़ है कि आप एक ही कैमरा में दे दें, बाकी तीन चार कैमरे लगा करके फ़ोन को भड़काऊ दिखाते हैं लेकिन उनमें दम नहीं होता है। तो ये काम अच्छा किया कि जो कैमरे लेंस इसमें दिया गया है वो काम का है। कुछ नए फीचर्स भी ऐड किए गए हैं, जैसे डुअल ऐप्स का भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे शाओमी के फ़ोन्स में आप यूज़ करते हैं। आप एक ऐप को बिना किसी थर्ड पार्टी या पैरेलल स्पेस नाम के किसी ऐप को डाउनलोड करके आप जो एक ही ऐप को क्लोन करना चाहते हैं तो आप ये ओरिजिनल ऐप से ही कर सकते हैं। आप फ़ोन के सेटिंग्स में जाकर ही कर सकते हैं, आपको अलग से कोई थर्ड पार्टी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। फ़ोन उन्नीस हज़ार के अंदर आता है। इस फ़ोन को प्रमोट किया जा रहा है बीस हज़ार के अंदर ये बेस्ट फ़ोन साबित होता है। लेकिन कुछ जो अच्छी चीज़ें हैं वो मैं आपको गिनाऊँ कि प्रोसेसर बहुत अच्छा है, कैजुअल गेमिंग अच्छे से हो जाएगी जो प्रोसेसर इसमें दिया गया है, यूजफुल कैमरा सेटअप भी दिया गया है, वन टेराबाइट एक्सपेंडेबल स्टोरेज है जो कि बहुत अच्छी बात है। साथ में इस फ़ोन की कुछ अच्छी चीज़ें नहीं हैं, जो ख़राब चीज़ें हैं वो मैं आपको बताऊं अगर कि आईपीएस डिस्प्ले है। इस प्राइस रेंज में आपको एमोलेड डिस्प्ले मिल जाता है आसानी से, बहुत आसानी से मिल जाता है, लेकिन आईपीएस डिस्प्ले दिया गया है, लेकिन क्वालिटी अच्छी है, ये मैं आपको बताऊंगा, क्वालिटी अच्छी है, लेकिन एमोलेड भी हो सकता था। और जो एंड्रॉयड अपडेट के बारे में बात किया तो कम से कम दो एंड्रॉयड अपडेट देते तो ज़्यादा अच्छा होता, एक ही एंड्रॉयड अपडेट अपडेट दिया है तो ये मुझे अच्छा नहीं लगा। सिंगल माइक है इस प्राइस में, जब हम फ़ोन लेते हैं तो एक मेन माइक होता है, एक नॉइज़ कैंसिलेशन माइक हमको इस प्राइस में आसानी से मिल जाता है, लेकिन इसमें सिंगल माइक ही दिया गया है। तो ये कुछ अच्छी चीज़ें नहीं है जो मैंने आपको बताई, ये सारी अच्छी चीज़ें भी थी, बुरी चीज़ें भी थी। तो ये है कुछ हाल moto g73 5g phone के बारे में। आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आपको ये फ़ोन पसंद आया कि नहीं ये मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए, ताकि मैं जान पाऊँ आपका टेस्ट कैसा है, आप क्या चाहते हैं। हाल ही में और भी कई सारे फ़ोन लॉन्च हुए हैं, आप कौन से फ़ोन का रिव्यू देखना चाहते हैं और आप अपने बारे में बताइए कुछ, कहाँ से वीडियो देख रहे हैं। मैं ऐसे वीडियोज़ बनाता रहता हूँ आपके लिए ही, तो आप जो चाहते हैं मैं smartphone की दुनिया से ही और क्या कंटेंट आपके लिए लाऊँ वो मुझे सजेस्ट भी कर सकते हैं आप। तो मैं हूं हैप्पी सिंह, आप सुन रहे थे मुझे moto g73 phone के बारे में। इजाज़त दीजिए मुझे, मैं मिलूंगा आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, आदाब।